Hello what's up guys so आज की वीडियो में हम SQL क्वेरी के बारे में डिस्कस करेंगे कि SQL क्वेरी हमारी क्या होती है, उसे हम क्यों यूज़ करते हैं। सो बेसिकली SQL हमारा एक स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज होती है, जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, हम अपने डेटा को स्टोर कर सकते हैं, अपने डेटाबेस के अंदर उसे मैनिपुलेट कर सकते हैं, उसे Delete कर सकते हैं, अपने अपने डेटा को हम Insert कर सकते हैं या फिर हम कुछ भी उसमें चेंजेस कर सकते हैं, राइट। सो आज की वीडियो में हम कंप्लीट SQL क्वेरी के बारे में डिस्कस करेंगे कि SQL क्वेरी हमारी क्या होती है, इसमें हम कौन कौन सी कमांड्स यूज करते हैं और हम अपने डेटाबेस के अंदर डेटा को कैसे स्टोर कर सकते हैं। लाइक हमारी क्रिएट क्वेरी हो गई या फिर हमारी Insert क्वेरी हो गई या फिर हम डेटा को हम कैसे फैच कर सकते हैं, हम इसके लिए हम Select क्वेरी यूज करते हैं। तो आज की वीडियो में हम कंप्लीट SQL क्वेरी के बारे में डिस्कस करेंगे, राइट। तो सबसे पहले हम राइट कर लेते हैं हमारी फर्स्ट क्वेरी, ठीक है। तो अगर हमें कोई भी डेटा स्टोर करना है अपने डेटाबेस के अंदर तो सबसे पहले हमारी कमांड यही होती है कि हम डेटाबेस को कैसे क्रिएट करते हैं, राइट। तो सबसे पहले हम फर्स्ट कमांड लिख लेते हैं, that is create a database. Okay, सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें एक डेटाबेस को क्रिएट करना पड़ेगा अपने डेटा को स्टोर करने के लिए, राइट। और सो उसके लिए हमारी कौन सी कमांड यूज होती है, that is create database. और यहाँ पे हमें मेंशन करना होगा डेटाबेस का नेम, ठीक है। लेट्स से अगर मुझे एम्प्लॉय का डेटा स्टोर करना है अपने डेटाबेस के अंदर तो यहाँ पे मैं डेटाबेस का नेम मेंशन करूंगी and let's say employee. Okay, so सबसे पहले हम इसको रन कर लेते हैं। तो हम इसको रन कैसे करेंगे, by using control plus enter. Okay, so यहाँ से आप देख सकते हो कि हमारा जो डेटाबेस है वो क्रिएट हो चुका है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, हम अपने डेटाबेस के अंदर ओके, सो डेटा को स्टोर करने के लिए हमें सबसे पहले एक टेबल को क्रिएट करना पड़ेगा कि टेबल के अंदर मान लो कि अगर हमें एम्प्लॉय का डेटा स्टोर करना है अपने डेटाबेस के अंदर, तो एम्प्लॉय के अंदर लाइक हमारे एम्प्लॉय की आईडी क्या होगी, एम्प्लॉय का नेम क्या होगा, एम्प्लॉय की सैलरी क्या होगी, या फिर एम्प्लॉय का डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या होगा, उसकी ईमेल आईडी क्या होगी। अगर हमें ये सब डेटा अपने टेबल के अंदर स्टोर करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपनी टेबल को क्रिएट करेंगे। ओके, सो उसके लिए हम सबसे पहले राइट कर लेते हैं Create Table, और ये हमारा एम्प्लॉय की टेबल का नेम हो गया, ठीक है। और यहाँ पे हम मेंशन कर लेते हैं ID and here I will write integer primary. सबसे पहले जितने भी हमारे कॉलम्स होते हैं हमारे टेबल के अंदर, उसमें से हमारा एक कॉलम में हमारा क्या होगा, एक Primary Key हमारी मेंशन होगी, जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, अपने डेटा को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, राइट। सो इसके बाद हम अपने एम्प्लॉय का नेम राइट कर लेते हैं। So here I will write name. Okay, so यहाँ पे मैं मेंशन कर लेती हूँ सैलरी, यहाँ पे मैं मेंशन कर लेती हूँ हमारी date of joining. So here I will write Okay, so यहाँ पे हमारी जो टेबल है वो क्रिएट हो चुकी है। So let me write, right. So हम टेबल को कैसे क्रिएट करते हैं? बाय यूजिंग क्रिएट कमांड। तो क्रिएट कमांड के थ्रू हम टेबल को क्रिएट करते हैं और ये हमारा एम्प्लॉय क्या हो गया, टेबल का नेम हो गया और इसके अंदर हमारे जितने भी कॉलम्स हो गए, लाइक हमारे एम्प्लॉय की आईडी क्या होगी, एम्प्लॉय का नेम क्या होगा, एम्प्लॉय की सैलरी क्या है, या एम्प्लॉय का डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या है, या उसकी ईमेल आईडी क्या है, मतलब वो क्रिएट हो चुकी है। तो Create Table को हम कैसे शो करवाएँगे, तो उसके लिए हम यहाँ पे एक अलग क्वेरी लिखेंगे, that is describe employee. Okay, so यहाँ पे ये जो डिस्क्राइब है इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, हम अपने टेबल को फैच कर सकते हैं, हम अपने टेबल को डिस्क्राइब कर सकते हैं। So let's run this statement. So you can see here ये हमारी जो टेबल है वो क्रिएट हो चुकी है, जिसके अंदर हमारा आईडी हो गया, नेम हो गया, salary, date of joining, email ID, right. और यहाँ पे हमने आईडी को Primary Key मेंशन किया था, तो यहाँ हमारी Primary Key आ गई। ओके, सो इसके थ्रू हम क्या करेंगे, हम अपनी जो हमारी टेबल है उसको हम डिस्क्राइब करवा सकते हैं। फिर इसके बाद हम आते हैं हमारी थर्ड स्टेटमेंट में। सो, इसके बाद हम राइट करते हैं कि हमारी टेबल के क्रिएट होने के बाद इसमें हम डेटा को कैसे Insert करेंगे। ओके, तो यहाँ पे हम हमारी नेक्स्ट कमांड राइट कर लेते हैं, Insert Table। तो डेटा को Insert करवाने के लिए अपने टेबल के अंदर, तो यहाँ पे हम राइट कर लेंगे Insert command. So here I will write insert into, और यहाँ पे हमारा आ जाएगा टेबल का name, right, and here I will write values. Okay, so table के अंदर डेटा को Insert करवाने के लिए सबसे पहले हम मेंशन करेंगे हमारी आईडी, और आईडी को हमने वन ले लिया, ठीक है। नेम को हमने मेंशन कर दिया, सैलरी को हमने ले लिया nine thousand, ninety thousand, date of joining को हमने कोई डेट ले मेंशन कर दिया और ईमेल आईडी हमने मेंशन कर दी, ठीक है। तो जैसे ही हम कंट्रोल प्लस एंटर करेंगे तो हमारा जो डेटा है वो हमारा टेबल के अंदर ऐड हो जाएगा, राइट। सो टेबल के अंदर डेटा को फैच करने के लिए हम क्या यूज करेंगे, select command. So here I will write select star from employee. So let's run this statement. So you can see ये हमारी टेबल के अंदर हमारा जो डेटा है वो हमारा सक्सेसफुली ऐड हो चुका है, राइट। सो इस तरह हम क्या करेंगे, हम अपनी टेबल के अंदर हम मल्टीपल डेटा को ऐड कर सकते हैं, right. So let me write one more data. So here I will write this statement.
Okay so मान लो कि अगर मुझे ये सेम डेटा को अगर मुझे ऐड करना है अपने टेबल के अंदर so you can see here कि हमारा जो डेटा है it will show error because duplicate entry is not allowed right यहाँ पे हमने Primary Key इसलिए मेंशन किया है बिकॉज़ ये क्या करता है कि हमारे डेटा को यूनिकली आइडेंटिफाई करता है, जिसके थ्रू हम क्या करेंगे, हमें अपनी Primary Key को डिफरेंट रखना पड़ेगा right so let's run this again so you can see here हमारा जो डेटा है वो सक्सेसफुली रन हो चुका है। So let's use this command right कि हमारी आईडी डिफरेंट है बट हमारा डेटा सेम है। Okay let's enter one more statement so यहाँ पे हम चेंज कर देते हैं सैलरी ओके यहाँ हम नेम नेम चेंज कर देते हैं let's say this one okay और यहाँ पे हमने आईडी को भी चेंज कर दिया और जो हमारी ईमेल आईडी है उसको भी हम चेंज कर देते हैं right so let's run this statement okay so select command के थ्रू हम क्या करेंगे, हम अपने डेटा को फैच कर सकते हैं राइट right? तो जितने भी डेटा को हमने Insert किया अपने टेबल के अंदर वो हमारा सक्सेसफुली आ चुका है। सो, हमने क्या क्या पोर्शन कवर कर लिया कौन कौन सी कमांड कवर कर ली कि हम अपने टेबल को कैसे क्रिएट करते हैं डेटाबेस को कैसे क्रिएट करते हैं टेबल के अंदर डेटा को कैसे Insert करते हैं और हम कैसे डेटा को फैच कर सकते हैं राइट सो इसके बाद हम आते हैं हमारे नेक्स्ट पार्ट पे। सो नेक्स्ट कमांड हम यूज़ करेंगे that is alter command so इसके थ्रू हम यह ये सीखेंगे कि हम अपने कॉलम को कैसे ऐड कर सकते हैं, ठीक है? तो जो हमारी एम्प्लॉय टेबल है, इसके अंदर हमने कुछ कॉलम्स ऐड किए हैं लाइक हमारे आईडी हो गया नेम हो गया सैलरी हो गया date of joining and email ID ठीक है? मान लो कि अगर हमें कोई एक कॉलम और ऐड करना है अपनी टेबल के अंदर तो उसको हम कैसे ऐड करेंगे? सो, उसके लिए हम यूज़ करेंगे alter command so here I will write this one और हमारा टेबल का नेम क्या था? एम्प्लॉय ओके और कॉलम को ऐड करने के लिए यहाँ पे हम यूज़ करेंगे ऐड कॉलम और यहाँ पे हम मेंशन करेंगे हमारे करली ब्रेसेस के अंदर, हमारे जो स्मॉल ब्रैकेट है इसके अंदर हम मेंशन करेंगे कि हमारा कॉलम का नेम क्या होगा और उसकी डेटा टाइप क्या होगा राइट सो यहाँ पे हम नेम मेंशन कर लेते हैं। So here I will write department number और इसका जो डेटा टाइप है उसको हम इंटीजर रख लेते हैं right so let's run this statement okay तो जो हमारी टेबल है इसके अंदर हमारा एक कॉलम और ऐड हो चुका है that is department number so let's describe this table again so you can see here कि हमारा जो डिपार्टमेंट नंबर है वो आपका ऐड हो चुका है आपके टेबल के अंदर राइट सो इसके बाद हम रन करवा के देख लेते हैं अपनी टेबल को। So you can see here initially आपका जो डिपार्टमेंट नंबर है वो आपका बिल्कुल एम्प्टी है, ठीक है? और हमारी टेबल के अंदर तीन डेटा हमारे अवेलेबल है राइट सो Alter कमांड के थ्रू हम क्या करेंगे? अगर हमें अपनी टेबल के अंदर कुछ भी मॉडिफिकेशन करना है या फिर हमें अपनी कॉलम का नेम चेंज करना है या फिर हमें कोई नेक्स्ट कॉलम ऐड करनी है तो Alter कमांड के थ्रू हम मॉडिफिकेशन का वर्क करते हैं राइट सो इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। और मान लो कि अगर हमें कुछ भी Update करना है अपनी टेबल के अंदर, कोई भी डेटा है या फिर हमसे कोई मिस्टेक हो गई है इन केस तो हम अपनी टेबल के अंदर डेटा को कैसे मॉडिफाई करेंगे, कैसे Update करेंगे सो उसके लिए हम Update कमांड यूज करेंगे राइट सो यहाँ पे हम यूज कर लेते हैं update command so here I will write एम्प्लॉय टेबल ओके और यहाँ पे एक चीज़ और कि Update के साथ हमेशा सेट यूज़ होता है, ठीक है? Update के साथ हमेशा सेट यूज़ होता है। तो यहाँ पे हम राइट कर लेते हैं सेट और मान लो कि अगर मेरा जो फ़र्स्ट आईडी है, ठीक है, ये जो मेरी फ़र्स्ट आईडी है, उसमें मुझे नेम को चेंज करना है, ओके? अगर मुझे नेम को चेंज करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, Update प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे, Update कमांड का, और यहाँ पे हम राइट कर लेते हैं नेम, और यहाँ पे हम नेम को चेंज कर देंगे, okay? So here I will write this one, और यहाँ पे हम राइट कर लेंगे कि जिस भी एम्प्लॉय की आईडी वन है उसका नेम सेट कर दो, that is Palak, okay? So जिस भी एम्प्लॉय की आईडी क्या होगी, वन होगी, उसका जो नेम है वो सेट कर दो पलक। सो, यहाँ से हम इसको कंट्रोल प्लस एंटर करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो आपका नेम है वो आपका मॉडिफाई हो चुका है। So let's run this statement again, okay? So यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो नेम है वो आपका Update हो चुका है, ओके? सो Update कमांड के थ्रू हम क्या करेंगे, हम अपने डेटा को मॉडिफाई कर सकते हैं, राइट? सो इसके बाद हम अपनी नेक्स्ट स्टेटमेंट राइट कर लेते हैं, ओके? सो मान लो कि अगर हमारे पास लोड्स ऑफ़ डेटा है अपनी टेबल के अंदर और इसमें से मुझे कुछ पर्टिकुलर डेटा को एक्सपोर्ट करना है, राइट right? जैसे कि हमारी ये एम्प्लॉय की टेबल हो गई, इसमें हमारी सैलरी मेंशन है, that is ninety thousand, ninety thousand, forty thousand, right? अगर मुझे एक यूनिक सैलरी को एक्सपोर्ट करना है या फिर यूनिक सैलरी को फाइंड आउट करना है तो उसके लिए हम क्या यूज करेंगे, Distinct कमांड यूज करेंगे। So here I will write select distinct, okay, और यहाँ पे हम मेंशन कर लेते हैं salary from employee, okay. So distinct keyword के थ्रू हमारा क्या होगा, Distinct जो आपकी कमांड है इसके थ्रू हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि हमारी यूनिक सैलरी कितनी होगी, ओके, अगर हमें यूनिक डेटा को एक्सपोर्ट करना है तो उसके लिए हम Distinct कीवर्ड का यूज करेंगे, Distinct कमांड का यूज करेंगे। So let's run this statement, okay. So यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी जो Distinct सैलरी है वो आपकी आ चुकी है, that is ninety thousand and forty thousand, because हमने नाइन्टी थाउजेंड को दो बार मेंशन किया था बट हमारा वन टाइम ही ऑलरेडी हमारा एक्सपोर्ट हुआ है। सो Distinct कीवर्ड का हम यूज किस लिए करते हैं, एक पर्टिकुलर यूनिक सैलरी को एक्सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। तो हमने Select कमांड का यूज किस लिए किया था, हमारी जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको डिस्प्ले करवाने के लिए, right. So my next query is कि अगर हमें किसी एक पर्टिकुलर एम्प्लॉय का डेटा जो है डिस्प्ले करवाना है तो उसके लिए हम क्या यूज करेंगे, तो यहाँ पे हम Select के साथ Where कंडीशन का यूज करेंगे, right. So here I will write select star from employee where ID is three, okay. So मान लो कि अगर मुझे जो हमारा थर्ड एम्प्लॉय है उसका डेटा मुझे फैच करवाना है या फिर उसकी इंफॉर्मेशन मुझे चाहिए तो उसके लिए हम Select कमांड का यूज करेंगे और यहाँ पे हम Where के थ्रू कंडीशन लगा देंगे कि जिसकी आईडी थ्री है उसका डेटा हमें चाहिए, राइट। सो यहाँ पे हम जैसे कंट्रोल प्लस एंटर करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो थर्ड एम्प्लॉय है उसका डेटा हमें मिल जाएगा, Okay so इसके बाद हम अपनी नेक्स्ट कमांड पे आते हैं। सो, यहाँ पे हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था कि हम Alter कमांड का यूज़ किस लिए करते हैं। हम अगर हमें कुछ भी डेटा को मॉडिफाई करना है राइट सो, मान लो कि अगर जो हमारे पास कॉलम है लाइक हमारे पास आईडी हो गई नेम हो गया और हमारा डेट ऑफ़ ज्वाइनिंग हो गया फिर सैलरी हो गया ईमेल आईडी हो गया इसमें से अगर मुझे किसी भी पर्टिकुलर कॉलम का डेटा टाइप चेंज करना है तो उसके लिए भी हम क्या यूज़ करेंगे? हमारी Alter कमांड यूज़ करेंगे right so here I will write तो यहाँ पे हम क्या करेंगे? मेंशन कर लेते हैं that was my alter command so here I will write alter okay so यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो सैलरी है उसका डेटा टाइप हमने फ्लोट यूज़ किया था। ओके? अगर हमें अपने पर्टिकुलर कॉलम का डेटा टाइप चेंज करना है तो उसके लिए अभी हम क्या यूज़ करेंगे? Alter कमांड का यूज़ करेंगे और यहाँ पे हम मेंशन कर लेंगे that is modify okay so अगर हमें डेटा टाइप को मेंशन करना है तो सबसे पहले हमारा एम्प्लॉय जो आपकी सैलरी थी उसका डेटा टाइप हमारा फ्लोट था और अगर हमें सैलरी का डेटा टाइप चेंज करना है इंट में तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? Modify so let's run this statement okay so यहाँ पे हमारा रन हो चुका है सक्सेसफुली हमारी जो Alter कमांड है। So let's fetch this information so यहाँ पे आप देख सकते हो। तो सबसे पहले इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? डिस्क्राइब टेबल टेबल को डिस्क्राइब करवाने के लिए। ओके सो जो सैलरी है उसका डेटा टाइप आपका चेंज हो चुका है। ठीक है? आपका फ्लोट से किसमें? इंटीजर में। राइट तो इसके बाद हम आते हैं कमांड पे and that is drop okay so drop command हम किस लिए यूज़ करते हैं? अगर हमें किसी पर्टिकुलर कॉलम को Delete करना है अपनी टेबल के अंदर तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? Drop की कमांड यूज़ करेंगे। राइट सो यहाँ पे हम मेंशन कर लेते हैं alter and here I will write table और हमारा टेबल का नेम आ जाएगा। और अगर हमें किसी भी पर्टिकुलर कॉलम को Delete करना है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? Drop यूज़ करेंगे एंड यहाँ पे हम मेंशन कर देंगे कॉलम और हमारा कॉलम नेम हमारा क्या होगा? जैसे कि लेट से हम कॉलम नेम मेंशन कर लेते हैं that is name okay so जो हमारा एम्प्लॉय का नेम है, उससे अगर मुझे Delete करना है, उस कॉलम को मुझे Delete करना है तो यहाँ से हम इस क्वेरी का यूज़ करेंगे। So just run this statement so हमारी जो Alter कमांड है, ठीक है, वो हमारी सक्सेसफुली रन हो चुकी है और जो हमारा एम्प्लॉय का नेम है, वो हमारी टेबल से Delete हो चुका है राइट सो सबसे पहले हम इस एम्प्लॉय की जो टेबल है, इसको डिस्प्ले करवा लेते हैं। So you can see here कि जो नेम है, वो आपका Delete हो चुका है, जो नेम का कॉलम है ओके सो नेम के कॉलम को कैसे हम Delete करेंगे? By using drop command right so drop command के थ्रू हम किसी भी पर्टिकुलर कॉलम को Delete कर सकते हैं। सो, इसके बाद हम आते हैं हमारी नेक्स्ट कमांड पे and that is rename okay so rename basically हम किस लिए यूज़ करते हैं कि मान लो कि अगर हमने अपनी एम्प्लॉय जो टेबल है टेबल का नेम हमने एम्प्लॉय रखा था ओके? अगर हमें अपनी टेबल का नेम चेंज करना है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? Rename यूज़ करेंगे ठीक है? Rename कमांड का यूज़ करेंगे। So I will write alter टेबल और ये हमारी टेबल का नेम हो गया दैट इज़ एम्प्लॉय और अगर हमें टेबल का नेम चेंज करना है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? Rename okay so here I will write two that is employee one okay so rename के थ्रू हमारा क्या हो जाएगा? जो हमारी टेबल का नेम है वो हमारा कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? एम्प्लॉय वन में। So let's run this statement okay so हमारी जो टेबल है उसका नेम चेंज हो चुका है। सो, जैसे हम इस टेबल को डिस्प्ले करवाएँगे so you can see here कि हमारा जो टेबल का नेम है वो चेंज हो चुका है तो उसके लिए हम क्या करना पड़ेगा? एम्प्लॉय की जगह हमें यहाँ पे राइट करना पड़ेगा that is employee one so let's run this statement again so you can see here okay so हमारा डेटा कब विजिबल होगा? जब हम एम्प्लॉय वन राइट करेंगे। ओके सो अगर हमें अपने टेबल का नेम चेंज करना है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? Rename प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, जिसके थ्रू हमारा जो टेबल का नेम है वो हमारा चेंज हो जाएगा। ओके सो इसके बाद हम आते हैं अपनी नेक्स्ट कमांड पे। सो, मान लो कि जैसे कि अगर आपने देखा यहाँ पे कि हमें अगर एम्प्लॉय की जो टेबल है उसका नेम चेंज करना है तो उसके लिए हमने क्या यूज़ किया था? Rename एट्रीब्यूट का यूज़ किया था Rename कमांड का यूज़ किया था ओके और अगर हमें किसी कॉलम का नेम चेंज करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे? कॉलम के नेम को चेंज करने के लिए तो यहाँ पे हम राइट कर लेते हैं Select और अगर हमें सैलरी का जो नेम है उसे चेंज करना है so here I will write salary as income okay so यहाँ पे हम मेंशन कर लेते हैं income from employee one okay so हमारी जो टेबल का नेम है वो चेंज हो चुका है एम्प्लॉय वन और अगर हमें सैलरी को चेंज करना है किसी अनदर नेम में सो यहाँ पे हम राइट कर लेंगे as so let's run this command again so you can see here यहाँ पे जो आपकी सैलरी है वो आप, आपकी आ चुकी है और जो नेम है सैलरी का वो चेंज हो चुका है that is income right so this is how we are changing the column heading so इसके बाद हम आते हैं हमारी नेक्स्ट कमांड पे आते हैं and that is delete command so यहाँ पे हमने ऑलरेडी देखा था कि Drop कमांड का यूज़ हम किस लिए करते हैं कि अगर हमें किसी पर्टिकुलर कॉलम को Delete करना है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? Drop command so drop command के थ्रू जो हमारा नेम का जो कॉलम था वो Delete हो चुका है राइट सो, मान लो कि अगर मुझे किसी पर्टिकुलर रो को Delete करना है ठीक है? कॉलम को Delete करने के लिए तो हमने Drop कमांड यूज़ किया है और रो को Delete करने के लिए हम क्या यूज़ करेंगे? Delete कमांड यूज़ करेंगे। सो, यहाँ पे उसके लिए हम यहाँ पे राइट कर लेते हैं Delete फ्रॉम और जो हमारा नेम है एम्प्लॉय का टेबल का वो है employee one so here I will write where और आईडी को हम मेंशन कर लेते हैं लेट से थ्री ठीक है? सो, जो जिसकी जिस एम्प्लॉय की आईडी थ्री होगी उस एम्प्लॉय का डेटा हमें क्या करना है Delete करना है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे Delete कमांड यूज़ करेंगे। So let's run this statement okay so यहाँ पे आप देख सकते हो जो आपका एम्प्लॉय वन का जो आपका जिसकी आईडी आपकी थ्री है निखिल ठीक है? तो उसका जो डेटा है वो Delete हो चुका है। So let's fetch the data from the table तो टेबल का जो नेम है वो हमें चेंज करना है। ओके सो यहाँ पे आप देख सकते हो जो आपका थर्ड एम्प्लॉय है उसका डेटा Delete हो चुका है। ओके सो Delete कमांड के थ्रू हम क्या करेंगे, हम अपने डेटा को Delete कर सकते हैं। ओके सो अगर हमें कंप्लीट टेबल को Delete करना है तो उसके लिए हम क्या यूज करेंगे, Drop कमांड का यूज करेंगे। Okay, so here I will write drop table. Okay, और टेबल का नेम हमारा क्या था, एम्प्लॉय वन। ओके, सो अगर मुझे कंप्लीट टेबल को Delete करना है तो यहाँ पे मैं क्या यूज करूंगी, Drop कमांड का यूज करूंगी, drop table employee one. So let's run this statement. यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो आपकी टेबल है वो आपकी Delete हो चुकी है। ओके, सो जैसे हम इस टेबल को फेच करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास कोई टेबल ही नहीं है। ओके, जैसे हम इस स्टेटमेंट को रन करते हैं दैट इज डिस्क्राइब टेबल, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा टेबल ही मेंशन नहीं है, बिकॉज हमने क्या किया कि जो हमारी टेबल थी कंप्लीट टेबल को ही हमने Delete कर दिया। ओके, सो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि टेबल को हम कैसे क्रिएट करते हैं या फिर हम टेबल के अंदर डेटा को कैसे Insert करते हैं और जो जितनी भी हमारी इंफॉर्मेशन होती है उसको कैसे फैच करते हैं या फिर किसी एक पर्टिकुलर कंडीशन पे हम इंफॉर्मेशन को कैसे फैच करते हैं और या फिर हमारा जो डेटा है उसे कैसे मॉडिफाई करते हैं। ओके, और अगर हमें किसी सैलरी है अगर उसका कॉलम चेंज करना है या फिर उसका डेटा टाइप चेंज करना है तो हम कैसे यूज करेंगे by using Alter command, column के नेम को कैसे चेंज करेंगे या फिर हम अपने एम्प्लॉय टेबल के नेम को कैसे चेंज करेंगे, राइट right? और अगर हमें किसी पर्टिकुलर रो को Delete करना है तो उसके लिए हम Delete कमांड यूज करेंगे और कॉलम को Delete करने के लिए हम Drop कमांड यूज करेंगे। और अगर हमें पूरी टेबल ही Delete करनी है तो उसके लिए हम क्या यूज करेंगे, drop table employee one, right. So ये जो आपको जितना भी आपका कोड है ये सब मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी आपको एक पीडीएफ। ओके, सो SQL के अंदर हमने जितनी भी क्वेरी डिस्कस की है, जो भी हमारी डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज होती है और हमारी डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज होती है, ओके, जिसके अंदर हमारी टेबल को हम कैसे क्रिएट करते हैं या फिर हम कैसे उसको इन्फॉर्मेशन को कैसे फैच करते हैं, कैसे मॉडिफाई करते हैं, कैसे Delete करते हैं। सो जितने भी हमने SQL क्वेरी को इस वीडियो में डिस्कस किया है उसको एज ए सोर्स कोड मैं आपको वो पीडीएफ फॉर्मेट में प्रोवाइड कर दूंगी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहां से आप चेक कर सकते हो, राइट। सो मैंने एक अपना खुद का पीडीएफ बनाया है जिसमें आपकी सारे SQL कमांड्स आपको मिल जाएंगे कि आप टेबल को कैसे क्रिएट करते हो या फिर टेबल को कैसे डिस्क्राइब करते हो, जिसके अंदर विद सॉल्यूशन के साथ आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी आउटपुट के साथ। ओके, कि हम डेटा को कैसे Insert करते हैं या फिर हम डेटा में हमारी जो टेबल है उसमें कॉलम को कैसे ऐड करते हैं। ओके, टेबल में डेटा को जो कैसे मॉडिफाई करते हैं, कैसे Update करते हैं, तो उसके लिए हमारी जो Update कमांड है वो कैसे यूज होती है, या फिर हम सैलरी को कैसे फैच करते हैं किसी एक पर्टिकुलर यूनिक डेटा को, तो उसके लिए हम Distinct कीवर्ड यूज करते हैं। और अगर हमें अपने टेबल में से इन्फॉर्मेशन को फैच करना है या फिर इन्फॉर्मेशन में से डिस्प्ले करना है तो उसके लिए हम Select कमांड यूज करते हैं और इसका जो आउटपुट है वो भी आपको डिस्प्ले है इस पीडीएफ फॉर्मेट में, राइट। ओके, सो जितनी भी SQL क्वेरी हमने राइट किया है इस वीडियो के अंदर वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आपको पीडीएफ फॉर्मेट में, वहां से आप उसको सेव कर सकते हो, right? And if you face any doubt in this video then you can write it on comment section, I will definitely help you. And if you find this video helpful then please like and comment on my YouTube video and subscribe my channel for more development videos like this. Thank you so much.